नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। और आज मैं फिर से एक नोटिस लेकर के आया हूँ जिसमें आपको प्लेसमेंट के बारे में जानकारी देने जा रहा हूँ। ये स्पेशली आपको दो पर फोकस है, जो आपका BCA और MCA पर है। और ये जो कंपनी है, कंपनी है आपका जिंदल, जिंदल लिमिटेड जो है, उस पावर जो है उस पर से निकल करके आई है ये जॉब। इसके लिए आपको बता दें, जो अगर BCA किए हुए हैं और BCA के लिए दस हज़ार से स्टार्टिंग, वहीं आपका MCA किए हुए उसका बीस हज़ार से स्टार्टिंग है। और उसके बाद में लेटर ऑन आपका इंक्रीजमेंट जो होते रहेगा, वो डिटेल के साथ मैं अभी बताने वाला हूँ क्या क्या क्वालिफिकेशन है, कौन सा कौन सा ईयर वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं, सारा डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ। अंत तक आप वीडियो में बने रहेंगे। जो नोटिस आया है, नोटिस के साथ मैं भी आपको बताने वाला हूँ। और सबसे पहली बात है कि जो मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उसे भी दबा लीजिए। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि अब अब इसमें जो है आपका कौन से ईयर के स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें 2021 में जो पास आउट हुए हैं और 2022 में पास आउट होने वाले हैं, मतलब 2021 में जो पास आउट हो चुके हैं और 2022 में जो पास आउट होने वाले हैं, सिर्फ BCA और MCA, मतलब कंप्यूटर से रिलेटेड है, BCA जो है वो और MCA जो है वो जो 2021 में पास आउट हो चुके हैं और 2022 में पास आउट अभी होने वाले हैं, जो अभी अपेयरिंग में होंगे, वो अप्लाई कर सकते हैं। डेट से कब से कब तक है आपको बता दें, डेट जो है ये आपका पाँच तक लास्ट डेट है, पाँच तारीख तक अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने की प्रोसेस क्या होगी? अप्लाई करने का प्रोसेस यही है कि आपको सीवी लेकर के जाना है प्लेसमेंट सेल में, मारवाड़ी कॉलेज रांची के, मारवाड़ी कॉलेज रांची के जो सबसे ऊपर में प्लेसमेंट सेल है, वहाँ पे असिस्टेंट जो आपका है रीता मैम, उनके पास में आपको सीवी को जमा करना है। और सीवी के जमा करेंगे उससे पहले पाँच से पहले ही आपको जमा करना है। टाइमिंग जो है साढ़े ग्यारह, ग्यारह बजे से लेकर के डेढ़ बजे तक का है, इसके बीच में ही आपको जमा करना है। सबसे खास बात ध्यान ये रखिएगा कि आपका तीन और चार को कॉलेज छुट्टी है, ईद को लेकर के कॉलेज छुट्टी है तीन और चार को, तो आपके पास बस एक ही दिन का मौका है कि पाँच तारीख को आप जा कर के जमा कर सकते हैं। उसके बाद डेट को एक्सटेंड अभी नहीं किया गया है। आ, इससे बीच में जितना अभी आपका डिटेल आएगा मैं आपको साझा करूंगा। अभी नोटिस पे मैं दिखाता हूं आपको नोटिस में क्या निकला है। तो दोस्तों ये नोटिस है, जो नोटिस आपके सामने डिस्प्ले हो रही है, इसमें आपको बता दें कंपनी का नाम जो दिया गया है वो है Jindal Steel and Power. ये आपका दो से लेकर के पाँच के मई 2022 के बीच में आपको यहाँ पे असिस्टेंट ऑफिस असिस्टेंट जो हैं रीता मैम प्लेसमेंट सेल में, वहाँ पे जाके आपको जमा करना है साढ़े ग्यारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक। ये आपका कॉर्पोरेट और एकेडमिक का है। लोकेशन कहाँ का है वो पतरातू का है, ज़्यादा दूर नहीं है, रामगढ़ में पड़ता है पतरातू, पतरातू का है। सीटीसी आपको बता दें वही आपका जो अगर आप जो MCA किए हुए हैं तो आपको बीस हज़ार रुपये पर मंथ, वहीं आपका जो अगर बी सी ए किए हुए हैं और ज्वाइन करते हैं तो दस हज़ार पर मंथ। और इसके रिस्पेक्टिव आपका जो भी ईयरली आपका जो इंक्रीमेंट होगा और आपका जैसा वर्क होगा उसके अनुसार आपका जॉब का आगे की टर्म एंड कंडीशन बढ़ेगी। इसका मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है, क्राइटेरिया जो रखा गया है वो सिक्सटी परसेंट एंड अबव रखा गया है एकेडमिक फ्रॉम मतलब कि दसवां, टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन और ग्रेजुएशन तक में सिक्सटी हर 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 चीज़ में मतलब दसवीं में, बारहवीं में और यूजी में सिक्सटी परसेंट से ऊपर होना चाहिए या सिक्सटी परसेंट अप्रोप्रिएट होना चाहिए। वहीं आपको बता दें, आप MCA अगर किए हुए हैं तो उसमें भी आपको सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। वर्किंग मोड क्या है, ऑफिस है, वहाँ पर ऑफिस में आपको जा करके काम करना होगा। आ, वही टेंटेटिव डेट जो है आपका, इसके लिए आपका रिटन टेस्ट होगा और पर्सनल इंटरव्यू होगा। तो रिटन टेस्ट और पर्सनल पर्सनल इंटरव्यू जो है वो नौ से लेकर के चौदह मई दो हज़ार बाईस तक के बीच में होगा। और आपको बता दें जॉब डिस्क्रिप्शन जो है आपका, अगर जब आप इंटरव्यू में क्लियर करते हैं या आपका जो होगा उसमें आपको पूरा जॉब डिस्क्रिप्शन दे दिया जाएगा। तो आप कमेंट करके बताइएगा क्या समस्या हो रही है, इसके रिलेटेड जो भी होगा मैं आपको हेल्प करने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।